दोस्तो अगर आपको एक professional designer या फिर photo editor बनना है तो चाहे आपके पास कोई भी background हो आपको किसी भी photo के साथ उस background को match करना आना चाहिए ठीक है दोस्तो काफी सरे भाई लोगों ने मुझे Instagram पे message किया है कि मैं जो अब मेरे photo को editing करता हूँ मैं इतनी simple level से कैसे मैं background के साथ अच्छे से match कर लेता हूँ जो कि बहुत सरे भाई लोग इसको match नहीं कर पाते हैं दोस्तो या पे काफी सरे भाई लोगों ने बोला है कि मैं जो अपने खुद का तरीका है उसको मैं जो भी process में या पे आजमता हूँ वो आप सभी भाई लोगों को share करने के लिए दोस्तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपके लिए 5 ऐसे professional tricks लेके आए हूँ जिस टिप के मदद से आगर आप मेरे ये जो पाच टिप फोलो कर लोगे तो आपका भी जो या पे बेगगाउन चेंज का तरीका होगा ना आप कोई भी फोटो के साथ आपने फोटो को मैच कर चेकते हो ठीके तो दोस्तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये पाच जो टिप बताऊंगा इसको आप शरूर देखना सुरूर से लेके लास्ट तक देखना और इस वीडियो के आखिर में मैं आपको गरेंट देता हूँ कि आप कोई भी फोटो दे दो कोई भी बेगगाउन आगर आपक कि बेगाउंट इडियस कैसे करते हैं अगर आपको नहीं बताए कि बेगाउंट कैसे इरिस करते हैं तो आप आइब लिटन पर कड़ा गरकि को क्या क्यों-थाला य। ठीक है उस वीडियो में आपको पाता चलेगा कि बेक्गाउन कैसे रिस करते हैं इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आप कोई भी काटाउट का मतलब PNG को कैसे मैच कर सेकते हो ठीक है दोस्तों यह पर मैं आपको जो पहला टीप बताने बाला हो ना वो है कालार म दोस्तों आप जो भी बेक्गाउन के उपर मतलब आपने फोडो को एड करने जा रहे हो ना आप सबसे पहले एक चीज़ एनलाइज करो मैं आपको सबसे पहले एकस्प्लेनेशन करता हूँ ठीक है वो एकस्प्लेनेसन यह है कि आपके पास जो बेक्गाउन है आप करना होगा कि उस बेग गाउन में कौन सा काला टोन है और आपके फोटो में कौन सा काला टोन है क्योंकि आप आपने फोटो को उस बेग गाउन के साथ मैच करने बाले हो तो आपको सिंप्ली करना होगा आपने फोटो का जो बेग गाउन है उसको बेग गाउन को रिमूब करन ब्लूटोन बहुत ही ज़यादा है, मतलब आपने थोरा से डे लाइट में नहीं आपने फोटो को क्लिक के आए, क्लाऊड मोड में, कुछ एक ऐसे अजया से मोड होदा है, और आपका जो बेगाउन है बहुत धे लाइट में खिळा गया है, ठीके, तो उसको मैच केने के दूसरा tip है basic adjustment गया होता है दोस्तो इस बार में आपको बताता हूँ कि यह है background erased करने के बाद ठीक है पहला जो मैंना आपको tip बाता है वो background erase करने से पहले बाखी जो tip भी है वो background erase करने के बाद ही होगा मतलब क्या होगा दोस्तों जब भी आप अपने फोड़ों का background इरेश कर लिए हो ठीक है बेग गाउन इरेश कर लेने के बाद आप जिस बेग गाउन के ओपर आपने फोड़ो को यह पर एड़ कर रहे हो ना उसमें देखोगे कि राइनेशन कोंट्रास्ट का जो मैचिंग टोन है वो अच्छी से एड़ेस्ट नहीं होगा वो इसलिए एड का आपे बाद आपको बेग आपको यह पर रहे हो तारीका हम तारीक कर डिखना है इंप्रूब हो जाएगा ठीक है दोस्तों आप मैं आपको बताता हूँ जो तीसरा टीक है तीसरा प्रो टीप है बो है डॉजिंग और बांडिंग दोस्तों इसके पर मैं पिछले कुछ दिन पहले एक मैंने वीडियो बनाया था डॉजिंग और बांडिंग कैसी यूज करते ह आपने अगर बो वीडियो नहीं देखा है तो आप बो वीडियो ज़रूर देखो आपको बहुत यादा अचलाएगा लेकिन मैं आपको इन्सोर्ट में बता देता हूँ कि डॉजिंग बंडिंग ऐसा होता है दोस्तों मानलो कि आपके बेग्गाउन में एक डारेक्शन से ला लाइट आ रहा है आपको भी आपने मोडेल के उपर उसी डारेक्शन से लाइट को क्रियेट करना होगा और जिस डारेक्शन से डार्क इफिक्ट आ रहा है मतलब दूसरा को लाइट आ रहा है उस डारेक्शन से आपको बो दूसरा जो लाइट इफिक्ट है उसको आपको ल करना है ठीक है डीटेल्स आड करना मतलब दोस्तों मानों कि आपने जो आपने बेगाउंड में या पर आपका जो बेगाउंड है उसमें बहुत है डीटेल्स है या फिर आपके बेगाउंड में ब्लार बेगाउंड है मतलब वहां पर उतना है डीटेल्स नहीं है अगर आपक प्रकास रहता है model, model में details रहता है, उसी तरह किसे आप अगर कोई भी फोटो का background change कर रहे हो, बहाँ पे आप details नहीं डालोगे, क्योंकि आप background जब change करोगे, उतना यादा details बहाँ पे नहीं होता है, ठीके, तो आपको थोड़ा से details अड़ करना पड़ता है, ठीके, details अड़ कर बहाँ पे आप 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 अपने खोटो के पर details नालो, देखो बहाँ पे भी बहुत है अच्छा लएगा, ठीके, दोस्तों, आप मैं आपको लास्ट जो tip है, वो लास्ट जो tip में बताता हूँ, बहुत है colorating effect, और ये tip काम करें लाइड रूम एप के अंदे, ठीके, जो में आपे क्या होता है, दोस्तों, देखो, आपने सबसे पहले क्या किया, पहले color को match किया, दूसरे में आपने edges किया, तिस्टे step में आपने dodging and burning भी किया, चौते step में आपने details भी दिया, और फिप step में, आगर आप आप colorating effect नहीं दोगे ना, तो यार, उतना आदा आज, आपक यादा important चीज़ है, ठीक है, अगर आप colorating effect कोई भी normal photo के उपर नहीं दालोगे, तो भी चलेगा, लेकिन photo manipulation में ये देना बहुत ही ज़रूठी है, बना आप थोड़ा सा preset यूज़ कर सेकतो, lightroom का preset यूज़ कर लो, वो भी एक colorating effect ही है, ठीक है, उसको आप यूज़ कर लो, वो है face glow, ठीक है, दोस्तों देखो, आप ये जो past तरीका मैंने आपको बाता दिया है, past तरीका आपने follow, follow कर लो, ठीक है, follow कर लेने के बाद, आप एक छोटा सा काम करना, क्योंकि आप background change कर रहे हो, आपके background में जैसा lightening effect है, जैसा brightness, contrast effect है, उसकी हिसाब से आपका जो face का glowness है, वो कापी हद तक कम हो जाता है, कुछ बार कम हो जाता है, ठीक है, तो इसको आपको ले आने के लिए, आप थोड़ा से snap sir, आपको यूज़ करके, selective tool को, या फिर portrait tool को यूज़ करके, अपने face को glow कर चेकते हो, ठीक है, क्योंकि आगर आपके face में glow नहीं रहेगा, तो करने के बाद, आप मुझे खूद comment करके बताना, कि आपको यह सारी tip कैसा लगा, आपको थोड़ा से helpful लग रहा है, या पर नहीं ठीक है, मुझे आप comment करके ज़रू बताना, और मैं आपको guarantee बताता हूँ, कि आप थोड़ा सा इसको practice कर लोगे, तो आपको यह सारी tip बहुत लग जाता है, उन लोगों को मैं guarantee देता हूँ, कि यह video बहुत लग करेगा, ठीक है, तो आप इसको जरूर सारी करना, और वीडियो को जाने से पहले, वीडियो को नीचे जागे, लाइक कर देना, ठीक है, और चैनल पर अगर आप नहीं आए हो, तो चैनल को भी subscribe करने के और मैं मिल्दा अगरी वीडियो के अंदे, तप्ते किरी कीप सबड़िंगे दोस्तु, and keep creating